कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब सुरक्षित होंगे और बहुत अच्छे होंगे। सो, दोस्तों, आज मैं आपके साथ प्राचीन काल की एक और पद्धति शेयर करने जा रही हूँ। एक ऐसी रेमेडी जो कि बनने में और दिखने में बहुत ही आसान है, लेकिन इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। दिखने में, बनने में आसान होने वाली चीज़ें अक्सर फ़ायदा बहुत ज़्यादा पहुंचाती हैं। सो, आज इस रेमेडी के ज़रिए मैं आपको बताऊंगी कि आप किन तरीके से अपने बालों को काला कर सकते हैं, मजबूत कर सकते हैं। सो, चलिए रेमेडी को स्टार्ट करते हैं। इसके लिए आपको लेना है लोहे की कढ़ाई, इसमें ऐड करना है एक चम्मच नीम पाउडर एंड इसके बाद एक चम्मच आमला पाउडर। छोटे वाले चम्मच से अगर हम बात करें तो एक चम्मच है और बड़े वाले स्पून से आधा चम्मच। इनको अच्छे से आपको रोस्ट करना है, यानी कि इनको भूनना है तब तक जब तक कि ये हल्के से ब्लैक ना होने लगे। यानी कि लोहे की कढ़ाई में आयरन के भी बेनिफिट्स इसके अंदर आए, इसके लिए आपको इसे भूनना है, लेकिन फ्लेम को धीरे रख के, तेज करके नहीं करना है। अच्छी प्रकार से इसे इस तरीके से आपको लगातार ड्राई रोस्ट करते जाना है और थोड़े टाइम में ही आप देखेंगे इसका कलर जो है ये चेंज होने लगेगा और जैसे कि आप सभी देख रहे हैं इसमें से धुएं भी निकल रहे हैं, यानी कि ये अच्छे तरीके से रोस्ट हो रहा है। बिल्कुल ऐसे ही हमें इसे रोस्ट करना है। सो आप यहाँ पे देख चुके हैं ये अच्छे से रोस्ट हो गया है। फिर इसको आपको क्या करना है, एक साइड में किनारे कर लेना है, कढ़ाई के बीचों बीच इसे नहीं रखना है। इसे एक साइड किनारे करके आपको इसमें ऑयल डालना है। तो मैं यहाँ पे पीली वाली राई का ऑयल ले रही हूँ। नॉर्मली आप लोग जो काली राई होती है उसी का इस्तेमाल इस्तेमाल करते हैं सरसों का तेल खाने में, लेकिन मैंने यहाँ पे पीली राई का तेल यूज़ किया है। ये बहुत ही पतला होता है और लेकिन कलर में बहुत ही डार्क होता है, हल्का होता है और बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा माना जाता है। इसे अच्छे से इसमें आपको मिक्स कर लेना है इस तरीके से। मिक्स करने के बाद आपको थोड़ी देर धीमी ही आंच पे इसे पाउडर के साथ अच्छे से पकाना है। पाउडर के साथ अच्छे से मिक्स करने के बाद आपको इसे गैस के फ्लेम को बंद कर देना है और ठंडा होने देना है। उसके बाद आपको इसे स्ट्रेन करके निकालना है। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि पाउडर्स भले इसमें पाउडर्स फॉर्म में है, लेकिन फिर भी आपको इसे छानना है छन्नी से या फिर किसी की हेल्प से, कपड़े से, एंड निकाल लेना है। सो गाइज आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे इसे स्ट्रेन करके निकाल लिया है।
और ये आपका यहाँ पे पीली राई का जो ऑयल है प्लस इसमें जो हमने पाउडर इस्तेमाल किए, ये बहुत ही प्राचीन पद्धति इस्तेमाल होती है बालों को काला करने के लिए और मजबूत करने के लिए। नीम जो होता है वो हमारे बालों से, अगर आपके बालों में फंगस है या फिर छोटे-छोटे दाने हो जाते हैं गर्मियों में, ऑलमोस्ट बहुत सारे लोगों के सर में छोटे-छोटे से दाने आ जाते हैं जो कि बहुत ज़्यादा इचिंग करते हैं, वो भी ये दूर कर देता है ऑयल। एंड साथ ही साथ आपके बालों को मजबूत करता है और काला करता है, बालों को बहुत ज़्यादा हेल्दी और स्ट्रॉन्ग करता है, बिकॉज ये बहुत ही पुराना आयुर्वेदिक नेचुरल तरीका है जिसको इस्तेमाल करते हैं। चलिए इसके यूज़ कर लेते हैं बालों में। सो, इसके लिए सबसे पहले अपने बालों को अच्छे से आपको यहाँ पे कॉम कर लेना है ताकि आपके बाल जो है उलझे नहीं और टूटे नहीं जब आप इसे अप्लाई कर रहे हो। उसके बाद आपको इसे चाहे तो आप कॉटन से भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर हाथ से। तो मैं हाथ से लगाना ज़्यादा प्रेफर करती हूँ बिकॉज हम जब अपने हाथों से लगाते हैं तो अच्छे से हर जगह पहुँच जाता है बालों में और ये मतलब स्कैल्प में अच्छे से पहुँच जाता है और हम मसाज भी बहुत अच्छे तरीके से कर लेते हैं। कॉटन लग, से लगाने पे पूरे तरीके से ये नहीं पहुँच पाता है। सो हैंड से ही फिंगर आप इसमें डिप करेंगे और अच्छे से इसे अप्लाई कर लेंगे। सो जैसे कि आप देख रहे हैं कि मैं यहाँ पे अपने पूरे बालों में इसी तरीके से पहले ऊपर ऊपर के हिस्से में इसे अप्लाई करूँगी, उसके बाद फिंगर की हेल्प से इसको अंदर के साइड में भी लेके जाऊँगी ताकि हमारा जो ऑयल है वो स्कैल्प में भी अच्छे से पहुँच जाए। बालों में ऑयलिंग करना अलग बात है, लेकिन उसे ऑयल करके और अच्छे से मसाज करना अलग, जो कि लोग नहीं करते हैं। उन्हों उस उनको लगता है कि हमने ऑयलिंग कर ली तो बस हो गया, हमारा काम यहाँ पे फिनिश हो गया। लेकिन बालों को जितना अच्छे से ऑयलिंग करके मसाज करेंगे उतने ही बालों में बहुत ही अच्छा इसका असर देखने को मिलता है, चाहे आप बालों को लंबा करने के लिए कर रहे हो या फिर काला करने के लिए। सो, अच्छे तरीके से लगाने के बाद आपको इसे एक घंटे तक केवल बालों में रखना है एंड इसके बाद वॉश कर लेना है। नॉर्मली आप इसे हफ्ते में दो बार इस्तेमाल करेंगे। इस प्रक्रिया को यानी इस ऑयल को बच्चे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ज़रूर नहीं जिनके वाइट हेयर हो वही इस्तेमाल करें। जिनके बाल काले हैं और वो अपने बालों को मजबूत और स्ट्रॉन्ग हेल्दी बनाना चाहते हैं वो भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छे से अपने बालों में अप्लाई करने के बाद आपको मसाज करनी है। जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं कि मैं यहाँ पे अपने बालों में अच्छे से अप्लाई करके इसके बाद इसका मसाज करूँगी।
तो जैसे कि आप देख रहे हैं दोस्तों, इसी तरीके से आपको बालों में अच्छे से मसाज करना है। सो गाइज़, उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो नॉलेजेबल एंड अच्छी लगी हो। ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, अपना प्यार एंड सपोर्ट बनाए रखिए। चलिए फिर से मिलते हैं यहाँ पे एक और न्यू हेल्दी हेयर वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए, have a good day, bye bye.